जाइका का इरिगेशन प्रोजेक्ट पपलोग पंचायत के अंदर कराडी गौह में यह बनाया गया है इस तरह से यह सोलर पैनल लगें और नीचे काफी घराई पर आपको खट दिखरी होगी और यह नीचे जो दिख रहा है वह पपलोग का ड्राइविंग स्कूल है और उसक इलेक्टिसिटी मोहिया कराई जाती है और इसके साथ फिर पानी जो है वो लिफ्ट किया आता नीचे से वह पानी का भी मैं आपको दिखाऊंगा कि कहां से पानी लिफ्ट हुआ है तो यह एक अच्छा प्रोजेक्ट I don't know whether it is in proper use or not but एक अच्छी पहल है जाइका की इस तर पैनल काफी उपर है जमीन से तो नीचे एक लैंड को जो है प्रॉपर उटलिजेशन हो रहा है यह देखिए और इस तरह से यह पंप हाउस शाहिद और यह वोटर टैंक इसमें पानी कठा होता है मैं कोशिश करता हूं इसके उपर चड़ने की और दिखाने की उपर से इसमें कोई खास पानी नहीं है मुझे तो नहीं लगता कि अब यह यूटलाइज हो रहा है यह आप यह देख पाएंगे किसी भी स्कीम का हम लोग यूटलाइजेशन प्रॉपली करी नहीं पाते हैं अब आई डॉंट नो वाटार दरीजन्स थोपसा मुश्किल हो रही है रही है में यह इस तरह की यह देखिय यह पंप से इस तरह से यह पानी की पाइप आप लोगों रिखी होगी और यह कुछ इस तरह का व्यूव दिखता है इस तरह की काफी अच्छी स्कीम्स हैं गौवर्मेंट ने विलेज लेवल पर डवलप करी हैं बट वह मैक्सिमम स्कीम फेलियर ही होती है उसका रिजन बहुत सारे हो सकते हैं लोगों को कॉंट्रिबिशन और यह रेखिए जो यह खड का जो वोटर लेवल था काफी नीचे ज चुका था बट अब इस तरह के प्रोजेक्ट से यह देखिए पानी सारा लिफ्ट हो रहा है और नीचे जाके मैं आपको दिखाता हूं कि किस तरह से यह सिचुशन है और ट्रेकिंग वाली पॉसेशन नो वेट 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 इधर से आओ यह दिखिए इस तरह से पानी लिफ्ट किया उपर को नीचे आपको दिखाऊंगा जहां डैम बनाए और डैम से पानी खलक्ट करके उपर पंप किया गया और आगे खेतों में उसकी सिंचाई हो रही है खेतों में सिंचाई हो रही है नहीं हो रही that I don't know but project is very nice यह देखिए यह जनरली एक खड़ हुआ करती थी इस तरह से सूखी हुई बट इस पर डैम बनाके इसका वैली उट्लाइजेशन करा गया है पानी की लिफ्टिंग के लिए अब यह वर्किंग है नहीं है लोग उट्लाइज कर रहे हैं क्योंकि जो अभी टैंक की सुच्रेशन को देखत आया गया है और यह पानी पुरा यहां इक अठ्था है यह देखें कर दो